नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम जनवरी 2023 में धनु राशि के राशिफल के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र, प्रेम, विवाह, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन के बारे में चर्चा करेंगे। जनवरी मासिक राशिफल 2023 के अनुसार इस महीने धनु राशि के जातकों को स्वास्थ्य के मामले में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। मंगल की स्थिति अनुकूल होने की वजह से आप शारीरिक क्षमता को बेहतर बनाने की ओर का काम करेंगे, लेकिन आपको किसी भी तरह के तनाव से बचने की जरूरत होगी। महीने के दूसरे भाग में करियर के क्षेत्र में भी आपको बेहतर अवसर मिलेंगे। आप अपने हितों के बारे में ज़्यादा विचार करेंगे और वे काम करेंगे जो आपको ज़्यादा पसंद होए, लेकिन इसके साथ ही साथ आपको उन लोगों के साथ भी समय बिताना चाहिए जो आपसे बेहद प्यार करते हैं। इससे आपके संबंध और मजबूत होंगे। काम के साथ साथ आप अपने परिवार और अपने शौक के लिए भी समय निकालें। महीने के मध्य में हो सकता है कि आपको थोड़ी बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ जाए, लेकिन यह थोड़ी समय के लिए ही रहेगा और इस कठिनाई से भी आपको सीखने का अवसर मिलेगा। इस महीने बृहस्पति की दृष्टि दसवें भाव में पड़ेगी, जिसके कारण स्वरूप आपका पेशेवर जीवन अच्छा रहेगा, लेकिन महीने का दूसरा भाग स्वास्थ्य के कर्मियों के लिए कई बाधाएं उत्पन्न कर सकता है। ऐसे में इस दौरान कोई भी फैसला जल्दबाजी में न ले। अपने पेशेवर जीवन को समय दे और धैर्य जरूर रखें। हो सकता है कि आपको परिणाम प्राप्त करने के लिए समय लग जाए, लेकिन इसके लिए आपको अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो जनवरी का महीना आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। इस महीने आपको सफलता जरूर मिलेगी और अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। वहीं जो जातक नौकरी कर रहे हैं उन्हें भी अच्छे परिणाम मिलेंगे। आपके वरिष्ठ आपके काम से काफ़ी प्रसन्न होंगे। दूसरे भाग में सूर्य और शनि की मौजूदगी होने के कारण महीने के पहला भाग आय का प्रभाव में प्रभावित करेगा। हालांकि बाकी महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। इस महीने के लिए आपको सलाह दी जाती है कि खर्च और आय को संतुलित करने का प्रयास करें ताकि भविष्य में आपको किसी भी तरह की आर्थिक समस्याओं से जूझना ना पड़े। जनवरी मासिक राशिफल के अनुसार इस महीने आप आर्थिक जीवन में अच्छी प्रगति करेंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि किसी को भी धन अर्ज न करें, क्योंकि यह आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है और आप मुसीबत में फंस सकते हैं। इस महीने आपके लिए घर का फर्नीचर खरीदना या किसी यात्रा पर जाना भी संभव हो सकता है, जिसमें आपका धन खर्च होगा। अगर आप शेयर मार्केट में पैसे लगाना चाहते हैं तो महीने के दूसरे भाग में निवेश करें। यह समय आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा, लेकिन इस दौरान रियल एस्टेट में पैसे न लगाने का सुझाव दिया जाता है, क्योंकि नुकसान को हो सकता है।
स्वास्थ्य के मामले में यह महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। आप इस महीने राहत महसूस करेंगे। अगर आप किसी लंबी बीमारी से परेशान हैं तो उसमें भी आपको छुटकारा मिलेगा। मंगल छठे भाव में स्थित है, जिसके चलते आप सभी स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं को हल कर देंगे। बेहतर स्वास्थ्य पाने के लिए जो आपने प्रयास किया है वे कई मायनों में सफल रहेगा। आप जो प्रयास कर रहे हैं उन्हें जारी रखें और अच्छे से अपनी देखभाल करें। एडवेंचर प्रेमियों को सलाह दी जाती है कि यात्रा के वक्त किसी भी तरह की गैर जिम्मेदारी आपको नुकसान पहुँचा सकती है। ऐसे में इस महीने आपको किसी भी तरह की एडवेंचर पर ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है। इस महीने आप खुद को ऊर्जा से भरपूर और तनाव मुक्त महसूस करेंगे। ऐसे में दोस्तों के साथ समय बिताएँ और आनंद लें। वहीं जो महिलाएँ गर्भवती है उन्हें अपने गर्भ में पले रहे शिशु को अतिरिक्त ध्यान देने की जरूरत है। यदि आप थोड़ी सी भी लापरवाही करेंगे तो यह आपको कई बार समस्या दे सकता है। खासकर उच्च रक्तचाप और शुगर के मरीजों को खुद पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। राहु प्रेम और रोमांस के पांचवें भाव में स्थित है और इसी भाव पर शनि की दृष्टि पड़ रही है। ऐसे में धनु राशि के लोगों को अपनी झुंझुलाहट अपने साथी पर उतार सकते हैं। आपको सलाह दी जाती है कि सामंजस्य बनाए रखें, क्रोध में खुद को शांत रखें। अपना गुस्सा अपने जीवन साथी पर उतारने की बजाय कंट्रोल करना सीखें, क्योंकि गुस्सा आने पर आपा खो बैठने या बेकाबू हो जाने से रिश्ते को नुकसान पहुँच सकता है। प्रतिदिन 15 से 20 मिनट तक मेडिटेशन करें। इससे आप महसूस करेंगे कि ध्यान करके आप तनाव और क्रोध से धीरे धीरे छुटकारा पा रहे हैं। इस महीने आप अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएँ ताकि आप दोनों के बीच जो भी गलत फहमी है वह दूर हो जाए। आप जो भी महसूस कर रहे हैं उसे अपने पार्टनर के अलावा किसी दूसरे को भी शेयर करें। किसी भी गलतफहमी को टालने की बजाय उसके बारे में खुलकर बात करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। कुंडली के चौथे भाव में बृहस्पति की मौजूदगी होने के कारण आप इस पूरे महीने एक सुखद परिवार माहौल का अनुभव करेंगे। गुरु की यह स्थिति आपको एक शांतिपूर्ण, सौंदर्यपूर्ण और सामंजस्यपूर्ण पारिवारिक जीवन का आशीर्वाद प्रदान करेगी। प्रबल संभावना है कि जनवरी 2023 की शुरुआत में आपको कोई ऐसा शुभ समाचार सुनने को मिलेगा जिससे पूरे महीने भर आपके परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। आपके परिवार में कोई फैमिली फंक्शन भी हो सकता है जो परिवार के सदस्यों में जोश और उत्साह का संचार करेगा। इस महीने जब शुक्र आपके नौवें भाव में गोचर करेगा तब आप खुद को अपने जीवन साथी के और करीब महसूस करेंगे।
उपाय के तौर पर करियर और व्यवसाय के लिए कार्य क्षेत्र में हरे रंग का इस्तेमाल करें। क्रिस्टल की चीज़ों को दक्षिण पूर्व दिशा में रखें। छोटे बच्चों को नारियल बांटें। शिक्षा के लिए, पढ़ाई के लिए पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठे। चंदन के गिलास में पानी पिए। प्रेम व विवाह के लिए गणेश जी को दुर्वा चढ़ाए। बेडरूम में धार्मिक वस्तुएं जैसे भगवान की मूर्ति या किताब ना रखें। स्वास्थ्य के लिए बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करें। गुरुवार को धार्मिक स्थलों का भ्रमण करें।